एक खूपसुरत दिन्दी गल है आलिस अपनी दीदी नाल पिकनिक ते गई सी दीदी अपनी किताब पढ़ रही सी अत्य साथी आलिस बोर हो रही सी उससे विल्ले एक चिट्टा खरगोश उत्थो लंग गया ओ खरगोश अपनी आप नाल गल कर रहा सी एलिस नू बड़ा अजीब लग गया कि खरगोश गल कीवे कर रहा है खरगोश ने पॉकिट विच्चो एक कड़ी कड़ी ते बोलेया ओहो किन्ना लेट हो गया मैं एलिस हेरान होके वेक रही सी सब अत्य ओ खरगोश दे मगर मगर तुर पई खरगोश ने एक पेड़ दे चड़के उदे तने विच छाल मारी अत्य ऐलिस ने वी ओदे मगर छाल मारी अंदर ओ डिगदी ही जा रही सी जीवे कोई डूंगा खू होवे ओ थल्ले होर थल्ले थल्ले डिगदे होए ओनू कई चीजा दिख रही हां सी फरनीचर खान दिया चीजा अत्य बहुत कुछ ओदी जीवे दुनियाई कुम रही सी अखीर्च ओ एक गदे ते जा डिगी उठदे ही ओदे सामने एक कोरिडोर सी लम्मा जेहा अत्य ओ तुर्की जान लगी ओनू कई सारे बूहे देखे जड़े लौग्ड सी अचानक खरगोश गायब हो गया होण उन्हों चिंता होण लगी सी के ओ बाहर कीवे निकलेगी उसे बेले उन्हों टेबल ते पई मिली एक चाबी इस चाबी नो उन्हे उन्हा बूहिया चलाया पर चाबी बहुत छोटी पह रही सी इदर उदर देखणते उन्हों पढ़दे दे पिछे लुक्या होया दिख्या एक निकका जेहा बूहा अते उद्धे चाबी लान्दे ही आबरा का डाबरा बूहा खुल गया अते खुल दे ही ऐलेस ने जो वेख्या वाह उन्हे वेख्या एक बहुत सोणा गाडन पर अलेस उद्धे जा नहीं पा रही सी क्योंकि बूहा निकका सी ओ जदो वापस अंदर आई टेबल ते एक बोतल पई सी जिद्धे उद्धे लिख्या सी ड्रेंक मी अलेस गट-गट करके उन्हों पीन लगी जिन्ना ओ जादूई शर्बट पी रही सी उन्ही ही हो निककी हुंदी जा रही सी हुण ओ एन्नी निककी हो गई के बूही तो बाहर निकल सकदी सी पर जदो उन्हें चाबी वल वेख्या ताँ पता लग्या के ओ उस तक पॉंच नहीं पावेगी ओ रोण लगपई उससे विले उन्हों फ्लोर ते एक केक दिख्या आते उस केक ते लिख्या सी इट मी एलिस ने उस केक चों एक टोटा लेके खादा खान्दे ही ओ वापस बड़ी होन लगई हुण ओ चाबीता चक लेंदी पर उस बुहे चों कीवे निकलेगी एलिस बहुत दुखी हो गई ओ फेर तो रोण लगपई ओ इन्ना रोई के उद्धे हंजुआ नाल दर्या जिहा बढ़ गया ओसे वेले ओ खरगोश ओथों हड़ड़ीच पज़ के गया एलिस ने सद्या प्लीस रुको, हेल्प मी पर ओ जानदा ही रहा तेख्या वी नी मुणके पर जानदे होए ओधे गलव्स अते हैंड फैन डिग गए एलिस ने ओधा समान चुक्या अते जीवे ही ओने हैंड फैन नाल हवा चली ओ फेर निक्की होन लगी ओसे वेले ओ स्लिप होके अपने हंजुआद दरियाच टिग पई एलिस अते कई जानवर वी ओधे चोब बहके निकलन लग्ये जदो ओ बाहर निकले सब पिज चुके सी एलिस नू फेर तो ओ खरगोश दिख्या खरगोश नू लग्या कि एलिस ओधी मेड है ओने ओनू ओधे कर जाके ओधे गलव्ज दे हैंड फैन ले आणनू के हा एलिस जँगल चे खरगोश दे कर गई अंदर जानदे ही ओन्नू गलव्ज आते हैंड फैन मिल गई टेबल ते एक बोतल भी दिखी ओधे कोल पहुँचके ओने सोचया एननू पी लवा ओने बोतल लेके जादू इशर्बत पूरी पी लई उल्टा ओ एननी बड़ी हो गई के कर ते अंदर भी आने ही पा रही सी ओड में की करां? वापस नॉर्मल साइज दे कीवे पहुचे हो दुज्जे पासे खरगोश ऐलिस दे लई वेट कर रहा सी अलिस तो डर के जानवर ओस कर ते पत्थर सुटन लगे जेडावी पत्थर अलिस दे कोल पौँच रहा सी ओ केक मण रहा सी अलिस एक केक खांदे ही फेर निक्की होन लगी आते ओस कर चो निकल सकी पर एस वारी ओ बोथ ज्यादा निक्की हो चुकी सी एन्नी निक्की के ओ पेड पौध्यादे बचा ले गुआच रही सी वापस नॉर्मल साइज ते कीवे पहुचे ओ उन्नू दूर एक पप्पी दिखाई दित्ता उन्ने उन्नू पुछकारन लई बुलाया ओदे कोल आंदे ही उन्नू पता लग्या कि ओ किन्नी निक्की हो गई सी ओप्पी दे हिठा कुछली जान तो मसा बची ओपजदी होई एक मश्रूम दे नाल जा टकराई ओदे उते एक ब्लू कैटरपिलर बैठा सी अलिस ने उन्नू पुछिया कि किद्दा नॉर्मल हो सकती हमें कैटरपिलर मुश्कुरा के बोलया मश्रूम दा एक साइड तेनू बड़ा कर सकता है ते दूजा साइड निक्का अलिस ने एक छोटा मश्रूम दा टोटा खादा आते एन्नी वड़ी हो गई कि उन्नू अपने पैर ही नजर नहीं आ रहे सी तेहुन नॉर्मल होन वास्ते उन्ने दुजे साइड दा मश्रूम खादा दोनों साइड दा पोरा पोरा खाके ओ फाइनली अपने नॉर्मल साइज तक पोँच गई दोवे साइड तो एक एक टोटा लेके अपने हथ चा रखेया अग्गे बदते होए उन्नू एक निक्का जिहा कार दिखेया पर ओदे अंदर जान वास्ते उन्नू फेर निक्का होना सी मश्रूम दा टोटा खाके उनिक्की हो गई कार दे अंदर एलिस किचिन विच पहुची ओथे डचेज अपने जुआक नाल खड़ी सी आते ओथे एक मोटा बिल्ला वी सी एलिस ते हस रहा सी एलिस ने पहली बारी कोई मुश्कुरान्दा होया बिल्ला विख्या तो आड़ा बिल्ला हस क्यों रहा है? क्योंकि ये चेशर कैट है डचेज बोली उसे वेले ओबिल्ला गायब हो गया अते डचेज दा जुआक रोण लग गया डचेज ने जुआक एलिस नो दिता तो एननों खिडा जाद तक एसो नहीं जानदा मैं कुईन देन आल क्रोकेट खिड़न जा रही हा अलिस ने जुआक नों खिडाना शुरू किता उसे वेले ओबिल्ला वापस तो प्रकट होया अते हस के बोलन लगा तेनों मैड हेटर ते मार छेर नों लबना होएगा समभल के कमला है तरा अलिस गुसे नाल ओदे उते चिखी बार बार गायब होणा प्रकट होणा बंद कर ठीक है मैं होली होली गायब हो सकदा पहला पूँच गई फिर टिड़ गया अते पैर ओ गायब होण लगया सिर्फ चेरा ही रह गया सी अलिस बाहर गई अते उन्नों मार्च हैर दा कर मिल गया मार्च हैर मैड हैटर दे नाल चापी रहा सी मार्च हैर दे कन्ना बचाले पूँच रख्या सी अलिस नों समझ भी नहीं आया कि क्यूं आते MAD HATOR ने एक hat पाया होया सी एक चूः आराम नाल टेबल दे सुत्ता पया सी आते ए दोवे ओनू सर्हाने दी तरह इस्तमाल कर रहे सी ALICE दे आन्दे ही दोवे चिला पये के था नहीं है Alice बोली इन्ही सारी ता था है MAD HATTER ALICE नू पुछोधा है कन क्यूं एक टेबल वारगा लगदा है तुसी दसो मैंनू नहीं पता एलिस एना दोना दियां गल्ला ते सवाला तो परिशान हो गई एस अपनो बगवास मीटिंग रही है ओ बोली एलिस नू एक बूहा दिख्या एक पेड़ दे तने विच अंदर आंदे ही उन्नो एक गोल्डन चाबी मिली उस चाबी नाल एक बूहा खुल्या गार्डन दा एक गार्डन सी क्वीन ओफ हार्ट्स दा अतिस सारे वाइट रोजिजनू रेड पेड़ किता जा रहा सी सारे लोखी ताश दे पत्या वर्गे सी एलिस ने पुछिया क्यों पेइंट कर रहे हो सारे वाइट रोजिजनू रेड गार्डनर बोलिया कुवी इन्नू रेड रोजिज चाहिए देसी परसे गल्ती नाल वाइट रोजिज उगा देते कुवी इन्नू पता लग्या था साड़ी खैर नहीं उसे वेले कुवीन अफ हार्ड्स उत्थे आई पहली बारी दिखी इस कुड़ी नू कुवीन अफ हार्ड्स ने क्रोकेट खेड़न लई सद्या अलिस ने एदा दा क्रोकेट फिल्ड कदे नहीं देख्यां सी पहला गेम दे बचाले खिडारी एक दुझे ते हॉग्स सुट के लड़न लग्ये एता कुवीन नू बहुत बुरा लग्या ओ गुस्से चिल्लाई सारे खिडारिया दे सीर कलम कर दिता जा उनना ने क्रोकेट पाटी कैंसल कर दिती सारे कोट दे वल गए कुईन दे किचन चो पाई चोरी करण वाले जैक ओफ हार्ट्स उते केस सी कुईन हाथ से दे समय जैक ओफ हार्ट्स नू नहीं पड़ सकी सी ते सजा की वे दिन दी जैक अफ हार्ट्स नू बंदी बणा के रख्या गया सी खरगोश ने एक कागस तो पढ़ना शुरू किता एक संडे दी गल है साड़ी कुईन अफ हार्ट्स ने पाई बणाईयां सी अते जैक अफ हार्ट्स ने उन्हानो चोरी कर लिता किंग ने केहा पहले विटनिस नू बुलाए जाए पहला विटनिस सी मैड हैटर मैड हैटर दे गल करदे करदे आलिस अचानक तो बदण लग पई खरगोश ने आलिस नू विटनिस स्टैंड ते आ लाई के हा अपना नाम सुन्दे ही आलिस खड़ी हो गई ओ एनिबड़ी हो चुकी सी फेड़तों के ओधी ड्रेस जूरी दे बेंच विच फास गई ओ बेंच पुर्थी हो गई आते कुछ जूरी मेंबर्स भी डिग गए क्वीन ने आलिस नू सब कुछ दस्तरनों केहा मैनू कुछ नहीं पता आलिस बोली आलिस ने हिम्मत नाल केहा तो आड़े ओडर्स मैं क्यूं मनना तुसे मेरी कुईन नहीं हो तो आड़ा कोई हक नहीं मेरे उत्ते जीवे ही आलिस ने एक केहा क्वीन, किंग अत्य सारे ताशते पत्ते आलिस वलनू उड़न लग पए आलिस ने उनना नू फड़न दी कोशिश किती पर उन आलिस नू एक हनेरी बाण के केरन लग पए अत्य उनों भी अपने अंदर खिच लेया कुम कुम के आलिस उनना ताश दे पत्त्यां दे नाल पोँच गई हरे पत्ते दे फुलना दे विच ओदी दीदी ने अवाज लगाई आलिस उठवी जाहुड जदो वो उठी ताश समझी के सब एक सपना सी वाओ कि सपना सी दीदी मैं सुनावा अपना सपना त्वानू एक खरगोश जैकेट पाए हुए एक समय दी गल है एक बहुत अमीर आदमी सी ओना दियां तिन बेटियां सी जीदे चों दो बहुत ही लालची अते मतलबी सी पर ओना दी तीजी बेटी दे दिल विच तेर सारा प्यार सी एक दिन पियो नू खबर मिली के उना दे कुछ जहाज तुफान दी वजे नाल समुन्दर विच डुब गएने ओस पिचारे दा सब कुछ खतम हो गया सिवाए जिस कार विच ओ रहन दे सी दोवे लालची पैना इस गलतों ज़रा परिशान सी ओस पूरा दिन ओ बस बैठे बैठे चंगा मंदा बोल रही आ सी कर दा सारा काम ब्यूटी ही कर रही सी कुछ समय बाद पिताजी नूँ पता चलिया के उन्द एक जहाज समुंदर कंडे पॉँच गया है ओ ओदे कोल जान दी तेयारी करण लगे जान तो पहला उन्द ने अपनी बेठिया नूँ पुछिया तो अड़े तीना दिवस्ते असी की लिए आई है ज्रेस, शूज, नेटलेस अथे ब्रेसलेट्स ते तेरे लिए ब्यूटी कुछ ता मंग बस एक गुलाब दा फूल डाड़ी पिताजी एक लम्मा सफर तै करके उस जहाज तक पॉँचे ना उस विच कोई समान सी ना ही ओ जहाज कमदा रह गया सी उदास अत्य ठक्के हारे ओ वापस करनू मुड़ पए हनेरा हुंदे हुंदे ओ एक जंगल विच पहुँचे सुनसान प्यासी अत्य ठंड वी सी बर्फ पै रही सी कई कंट्यां तक ओ तुर्दे रहे बर्फ दे उत्ते वी अखीर एक जगा उन्ना नू एक कैसल दिख्या जीदे विच लाइटा जल रही सी ओ मदद दी उमीद विच अंदर गए कुछ अजीब सी ओ कैसल सारे पासे लाइटा जल रही सी डाइनिंग टेबल ते खाना भी लगया सी अत्य चिमनी भी जल रही सी मगर इंसान एक वी नजर नहीं आ रही हा सी उन्ना ने अवाज भी लगाई पर कोई जवाब नहीं कदों तक रुख दे पुख बड़ी लगी सी उन्ना ने खाना खाया अत्य एक सोने जेहे बैड़ते सो गय जदों ओ सवेरे उठे उन्ना नू पान वास्ते ताजी कपड़े तियार मिले ठले गए ता शांदर ब्रेक्फिस तियार सी ऐ जरूर किसी परिदा कैसल होवेगा पुरना कोई किसी दियानी मदद कर दे ओ मिले ता मैं थैंक्यू बोलंगा मिलकर कैसल चो निकल दे होए उन्ना नू गार्डन विच गुलाब दिख्या उन्ना ने सोच या मैं अपनी दोना बेटिया वास्ते ताँ कुछ नहीं लेके जा रहा कट तो कट ब्यूटी वास्ते ताँ ले जावा जिद्धा ही उन्ना ने एक गुलाब तोड़िया तरती हिलन लगई अते हवा तेज हो गई पेडा दे विच्चों एक राक्ष स्वर्गा दिखन वाला बीस्ट निकल के आया पिताजी दे सिर चक्राण लगगा उन्नू देखके मैं तेनों खाना देता कपड़े दित्ते रहन दी जगा दित्ती ते तुस्सी मेरे गुलाब तोड़ देओ एश्राफ दतोड़िया पिताजी उन्नू सौरी केंदे रहे अत्ते दस्या के ओ एक गुलाब अपनी बेटी वास्ते लेके जाना चान्दे सी जो तुसे किता ओदी सजाते मिलेगी मैंनू माफ कर दवू मैं तुनू एक ही शर्ता माफ कर सकता हूँ बीश्ट ने पियो नू बोलिया तुआणी तीन तियाने जे उन्ना चो एक मेरे नाल रहन लगे ता मैं तुनू जिन्दा रहन दे आगा दिल ते बोज लेके पिताजी कारवल तुर पै कर पाउंचन ते दोनों मतलबी पैणा ने पिताजी दी कहाणी सुनी पर बीश्ट दी शर्त नू अंसुना कर दिता ब्यूटी उन्ना तो वक्री सी डाडी जे तुसी हाँ कहो ता बीश्ट दे कोल मैं चली जानी हाँ दोनों मतलबी पैणा खुश हो गईया क्योंकि उन्ना नू लगदा सी के वैसे वी सारी गलती ब्यूटी दी ही सी उदास अते मजबूर पिताजी ब्यूटी नू लेखे कैसल वल निकले पौँच के वेख्या कि सब कुछ पहलना वरगाही सी टेबल ते खाना सी अते कोई नजर नहीं आ रहा सी उन्ना ने खाना खाना शुरू ही कित्ता सी के बीश्ट उते पौँच या उन्नू देख दे ही ब्यूटी दी हालत खराब हो गई क्योंकि बीश्ट उन्ना ही प्यानक सी जिन्ना पिताजी ने उन्नू दस्या सी बीश्ट ने बोध नमरता दे नाल पुछ्चिया कि तु यत्थे अपनी मर्जी नाल आई है हाँ ता कल स्वेरे तेरे पिताजी यत्थो चले जानगे, ते कदी नहीं बढ़ेंगे ब्यूटी अगली सवेर उठी ता पिताजी जा चुके सी, अते शांदर ब्रेक्फिस्ट ओधी उडीक कर रहा सी ओ, कुछ देर गार्डन विच कुम रही सी, गुलाब देख दे ही, ओ उदास हो गई फिर ओ, कैसिल दे अंदर गई, एक बूहा गुलाब नाल पर्या सी उन्हों समझ नहीं आया ओ, ओ ओदे अंदर गई, बहुत सोणे तरीके नाल उस रूम नू सजाया गया सी ओदे विच किताबा, फूल अते म्यूजिकल इंस्ट्रुमेंट सी ओ नू लग गया, ये जेडा रूम नू एस तरहां सजा सकदा है ओ किसे नू सट नहीं पुजा सकदा फेर उन्हें एक किताब चुकी, ओदे विच गोल्डन लेटर्ज नाल लिखिया सी साहिबा त्वाड़ी ख्वाइश मेरी लई हुकम है काश मैं डाडी नू हुणे देख पांदी जिद्दा ही ब्यूटी ने बुलया, उन्हु शीशे विच पिताजी दिखे ब्यूटी बहुत खुश होई ओदे पिताजी ओदे सामने जोसी, ओसी रात डिनर दे समय, बीस्ट फेर आया के मैं तुआ नू देख सकदां ब्यूटी? ऐ कैसल तुआड़ा है, मैंनू क्यों पुछ रहे हो? नहीं, उन्हें सब तुआड़ा है, तुसी चाहो, ता मैं उन्हें निकल जावाए थो ब्यूटी नू बहुत अचरज होया एं सुनके मैं तुआने कुछ पुशना चानना, के मैं सची ही बत्सूरा था उन्हें समझ नहीं आरे हासी के उन की बोले फिर उन्हें सिर हिला के हामी परी ता मेरे नाल व्या करेंगी? एस वारी ब्यूटी जरा सकती नाल बोल पई, नहीं बीस्ट वापस मुढ के चला गया, उदास कला हर रोज डिनर दे वेले बीस्ट ब्यूटी नू मिलदा सी आते ओधी काफी देख बाल करदा सी, एद्दा ही दिन गुजरदे रहे आते ब्यूटी नू बीस्ट दी आदज जेही पैगई सी काश ये जरा सोने हुन्दे कुछ महीने होर गुजरे, खुण ब्यूटी नू बीस्ट तो कोई डर नहीं सी बल्कि ओन्नू ओ पसंद आन लगा सी एक दिन ओन्नू शीशे विच अपने पिताजी बिमार्द से ओ बीस्ट दे कोल गई कर जान लई पुछन क्योकि ओन्नू अपने पिताजी दी देख पाल करनी सी बिल्कुल तुसी जा सक देओ पर जे तुसी वापस नहीं आये शायर में दुखनल मर जावागा मैं एक हफ़ते विच वापस आ जावांगी बीस्ट ने ब्यूटी नू एक मुंद्री दित्ती ओन्नू जे ओ सोन्दे वेले उतार दवे ओ उठेगी सिद्धा कैसल दे अंदर अगली सवेर ओ अपने पिताजी दे कार विच अपने पुराने बैड़ते जागी ओ अपने डैडी नू वेख के बहुत खुश होई आते ओदे डैडी दी अधी बिमारी पाज गई उन्नू मिलके दो पैहर नू ब्यूटी दिया पैणा जिनादा हुण व्या होच कासी पिताजी नू मिलन आया कार विच ब्यूटी नू देख के ओन्ना नू बहुत गुसा आया ओन्ना ने ओन्नू उल्जन विच फसान दी ठान लई ओन्नू एदर एक हफ्ता होर रोक लेने हा ब्यूटी गुसे विच आयेगा अते ओन्नू मार दवेगा तो नो पैणा ब्यूटी कोल जाके रोण लगिया अते केहा कि ओन्ना नू वक वक नहीं रेना ब्यूटी ने फैसला कर लेया एक होर हफ्ता उते रेन दा कुछ दिना विच ही ब्यूटी नू बीस्ट दी याद आन लग पई एक रात ओने बीस्ट नू अपने गाडन विच बेजान जेहा पेया होया विख्या ओ एकदम कबरा उठी मैं किन्नी मतला भी बन रही हा ओने उसी वेलले अपनी मुंदरी कड की रख दिती अते अगली सवेर ओ बीस्ट दी कैसल विच उठी ओ दिन पर बीस्ट दा रस्ता देख दी रही पर ओ दी कोई खबर नहीं कंटो परिशान रही पर बीस्ट दी कोई खबर नहीं एकदम तो ओ गाडन विच गई बीस्ट ओथे ही प्यासी बिल्कुल ओद्धा ही जिद्धा सपने विच देख्या सी उन्ने ब्यूटी पजिके गई ओदे कोल आते उन्नू गले लाल्या बीस्ट दा दिल तड़क रहा सी उन्ने बड़ी मुश्किल नाल अखा खोलियां ते कुछ केहा उसे पल कुछ जादू जेहा होन लगया कैसल दी खूपसूर्ती दो गुणा हो गई ब्यूटी ने चमक दियां अखा नाल चारो पासे वेख्या अते फेर जदों बीस्ट वल मुड़ी ओ ते उत्थे एक गब्रू जवान ते सोना प्रिंस सी उन्नू देख दे ही ब्यूटी नू रोणा आ गया तुसी कौन हो बीस्ट सी एथे ओ किथे गए प्रिंस उठके बोलिया मैं ही ओ बीस्ट है एक डायन ने मेरे उत्ते जादू करके मैंनो एक प्यानक बीस्ट बना दितता से ज़े तुसी मैंनो व्यालाई नहीं पुछ दे मैंनो पूरी जिंदगी बीस्ट बनके एकटनी पहन दी ब्यूटी ए सुणके बहुत खुश होई सच्चे दिल नाल उन्हों सच्चा प्यार जो मिलिया ब्यूटी अते प्रिंस ने व्याक इत्ता अते हमेशा खुशी खुशी रहे